फ्रेंड्स, जब भी हम सोना परचेस करते हैं तो सोने का जो भाव होता है वह हमें तोले में बताया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक तोले सोने का भाव यदि पचपन हज़ार रुपये है और आपको चार ग्राम और सात मिलीग्राम सोना परचेस करना है तो इसके लिए आपको कितना पेमेंट करना होगा समझ लेते हैं। आपके पास यह कितने भी ग्राम या मिलीग्राम हो सकता है, आप कैलकुलेशन इसी तरह से कीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं एक तोले में दस ग्राम होता है। That means आपको जो एक तोले सोने का भाव बताया जाता है वो दस ग्राम सोने का भाव बताया जाता है। ठीक है, तो सिंपल सा दस ग्राम सोने का भाव कितना है, पचपन हजार रुपये। कैलकुलेशन को आप केयरफुली वॉच कीजिए। अब सबसे पहले हम एक ग्राम सोने का भाव निकाल लेते हैं। सिंपल सा देखिए, एक ग्राम सोने का भाव निकालना है तो यहाँ पर जो पचपन हजार रुपीज़ दिया गया है इसमें आप टेन से डिवाइड कर दीजिए। सिंपल सा यदि हम टेन से डिवाइड करते तो हमारे पास एक ग्राम सोने का भाव आ जाएगा जो कि पचपन सौ रुपीज़ आएगा। देखिए, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमें जो मिला है वो एक ग्राम सोने का भाव मिला है। ठीक है, अब हमें कितने ग्राम परचेस करना है, चार ग्राम परचेस करना है। तो देखिए यहाँ पर सिंपल सा हमारे पास यहाँ चार से हमें मल्टीप्लाई कर देना है चार ग्राम के लिए। तो पचपन सौ जो हमारे पास आया है इसमें हम फोर से यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पर ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ हमारे पास बाईस हज़ार रुपये आते हैं। तो चार ग्राम सोने का जो भाव रहेगा वह हमारे पास बाईस हज़ार रुपये रहेगा। अब हमें सात मिलीग्राम भी परचेस करना है तो सात मिलीग्राम को किस तरह से कैलकुलेट किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए, एक ग्राम सोने का भाव कितना है हमारे पास, पचपन सौ रुपीज़। तो अभी हमें एक ग्राम सोने का भाव पता है और जैसा कि हम जानते हैं एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होते हैं। That means जो पचपन सौ रुपीज़ हमारे पास आए हैं वो एक हज़ार मिलीग्राम के लिए आए हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो सबसे पहले हमें एक मिलीग्राम का भाव निकाल लेना है। जैसा कि हम जानते हैं एक ग्राम सोने का भाव कितना है, पचपन सौ रुपये। तो एक मिलीग्राम का हमें भाव निकालना होगा तो किस तरह से निकाला जाएगा, सबसे पहले देखिए वन मिलीग्राम हमें कर लेना है और एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होते हैं तो एक मिलीग्राम निकालने के लिए हमें इसे वन थाउजेंड से डिवाइड कर देना है। सिंपल सा वन थाउजेंड से हमें डिवाइड कर देना है तो हमारे पास वन मिलीग्राम का भाव आ जाएगा जो कि फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़ आया है। देखिए एक मिलीग्राम का भाव हमारे पास आ चुका है। अब हमें सेवन मिलीग्राम निकालना है तो फाइव पॉइंट फाइव में सेवन का मल्टीप्लाई कर देना है तो यह हमारे पास आएगा थर्टी एट पॉइंट फाइव रुपीज़। इस तरह से आपके पास कितने भी मिलीग्राम हो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। देखिए सात मिलीग्राम का भाव भी आ चुका है, चार ग्राम का भाव भी आ चुका है। सिंपल सा आप इसे ऐड कर लीजिए। सिंपल सा देखिए चार ग्राम का भाव कितना है, ट्वेंटी टू थाउजेंड, सात मिलीग्राम का कितना है, थर्टी एट पॉइंट फाइव।
इसे हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो twenty two thousand thirty eight point five rupees हमारे पास जो भाव है वह आएगा चार ग्राम और सात मिलीग्राम सोने का भाव। आपके पास इस तरह से कितने भी ग्राम या कितने भी मिलीग्राम दिए गए हो, इस कैलकुलेशन के ज़रिए आप सोने का भाव कैलकुलेट कर सकते हैं। सो I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। यदि इस वीडियो से आपने कुछ नई इन्फॉर्मेशन सीखी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friends.